नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। साथियों, जैसा कि आप सब लोगों को पता है कि 5 जुलाई से e paathshala का phase 5 शुरू हो चुका है। महानिदेशक कार्यालय द्वारा इस बार e paathshala रजिस्टर के साथ साथ मोहल्ला क्लास और शिक्षक डायरी पर भी विशेष ध्यान दिया गया है। इस बार हमारे बहुत से शिक्षक साथियों को शिक्षक डायरी भरने में थोड़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा था। इन्हीं सब कठिनाइयों को देखते हुए हमने यह वीडियो तैयार की है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि शिक्षक डायरी भरते समय किन-किन बातों का ध्यान रखना है और किस प्रकार हमें शिक्षक डायरी भरनी है, जिससे कि महानिदेशक कार्यालय द्वारा दिए गए e paathshala के सभी प्रारूप हम शिक्षक डायरी में दिखा सकें। साथियों, अगर आप हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं या हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आपको विभाग द्वारा दी गई सभी महत्वपूर्ण जानकारियाँ समय से मिल सकें। तो आइए चलते हैं हमारी वीडियो पर। सबसे पहले हम अपनी शिक्षक डायरी में पेज नंबर 5 ओपन करेंगे और इस पेज पर कुछ व्यक्तिगत जानकारियाँ दी गई हैं, जैसे शिक्षक का नाम व पदनाम, मानव संपदा कोड, स्थायी पता, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, उच्चतम शिक्षा का विवरण, कार्य अनुभव। ये सब जानकारियाँ भरकर हम इसके बाद अपनी फ़ोटो यहाँ पर चिपका देंगे। शिक्षक डायरी में तीन प्रकार के प्रारूप दिए गए हैं। इसमें प्रथम जो दो प्रारूप हैं वो शिक्षक को स्वयं भरने हैं और जो हमारा तीसरा प्रारूप है वो हमारे मेंटर जैसे ARP, SRG इनके द्वारा भरा जाएगा। आज की वीडियो में हम प्रथम दो प्रारूप की ही चर्चा करेंगे। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं प्रथम प्रारूप की। प्रथम प्रारूप है shikshan yojna एक दृष्टि। साथियों, वर्तमान परिस्थिति में ऑनलाइन एवं मोहल्ला क्लास के माध्यम से ही शिक्षण कार्य चल रहा है, तो इसमें हमने कॉलम को एज it is ना भरकर कॉलम में थोड़ा चेंज कर दिया है और हमने ऊपर एक हेडिंग भी डाल दी है, छात्र व अभिभावक संपर्क योजना। प्राप्त निर्देशों में यह भी कहा गया है कि शिक्षक द्वारा अभिभावक छात्र संपर्क योजना शिक्षक डायरी में लिखी जाए। सबसे ऊपर माह के कॉलम में हमने जुलाई 2021 डाल दिया है। अगला कॉलम है सप्ताह संख्या, इसमें हमने सप्ताह 1, सप्ताह 2, सप्ताह 3 सब डाल दिए हैं। कक्षा, जिस भी कक्षा को आप पढ़ा रहे हैं वो उस कक्षा को हम लिख देंगे। अब देखते हैं विषय के कॉलम। विषय के कॉलम में हमने लिखा है प्रेरणा लक्ष्य ऐप, रीड अलोंग ऐप तथा diksha ऐप डाउनलोड कराते हुए उनके बारे में जानकारी देना, अभिभावक संपर्क करना, साप्ताहिक प्रश्नोत्तरी का डेमो देना। अगला कॉलम है चयनित पाठ संख्या व नाम। इस कॉलम में हमने लिखा है आरती, पूजा, अंतिम, वैशाली एवं उनके अभिभावकों से संपर्क करना।
अगले हफ्ते में नैन्सी, नताशा, पूजा, रिया एवं उनके अभिभावकों से संपर्क करना। तीसरे हफ्ते में गौतम, कार्तिक, अनिकेत, करण, विजय एवं उनके अभिभावकों से संपर्क करना। नेक्स्ट कॉलम है शिक्षण कार्य करने हेतु अनुमानित कालांशों की संख्या। इस कॉलम में हम कुछ नहीं लिखेंगे क्योंकि विद्यालय फिलहाल बंद चल रहे हैं। अगले कॉलम में शिक्षक को अपने हस्ताक्षर करने हैं और अगले कॉलम में प्रधानाध्यापक को भी अपने हस्ताक्षर करने हैं। अब बात करते हैं द्वितीय प्रारूप की, जो है shikshan yojna का प्रारूप। इसमें माह के कॉलम में हमने जुलाई लिख दिया है। सप्ताह संख्या एक है जो दिनांक पाँच सात दो हज़ार इक्कीस से दस सात दो हज़ार इक्कीस तक है। कक्षा के कॉलम में जिस भी कक्षा को हम पढ़ा रहे हैं वो कक्षा लिख देंगे। यह आज की जो वीडियो है ये हम कक्षा पाँच की shikshan yojna दिखा रहे हैं। कक्षा एक, दो, तीन, चार की shikshan yojna भी हमने पीडीएफ बनाकर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है, वहाँ से आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। विषय के कॉलम में हमने भाषा लिख दिया। लर्निंग आउटकम व चयनित पाठ जिस पर कार्य करना है, इस कॉलम में हमने लिखा है शब्द बनाना। विद्यार्थी शब्द बना पाते हैं तथा सामान्य जीवन में प्रयोग कर पाते हैं। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया गतिविधियों का संक्षिप्त एवं स्पष्ट विवरण। बच्चों के व्हाट्सएप ग्रुप में राज्य परियोजना कार्यालय से प्राप्त सामग्री एवं दूरदर्शन कार्यक्रम प्रेषित किया। मोहल्ला क्लास के अंतर्गत आरती, पूजा, अंतिम व वैशाली को शब्द बनाना सिखाया गया। विद्यार्थियों को फ़ोन पर वीडियो भी दिखाई गई। अगला कॉलम है क्रियान्वयन के पश्चात शिक्षक का स्वयं आकलन। इस कॉलम में हमने लिखा विद्यार्थियों पर अधिक ध्यान देने की आवश्यकता है। अगले दिन ट्यूसडे वाले दिन हमने बच्चों को गणित पढ़ाया। गणित में नौ सौ निन्यानवे तक की संख्या, विद्यार्थी नौ सौ निन्यानवे तक की संख्या पढ़ पाते हैं तथा प्रयोग कर पाते हैं। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से सामग्री एवं दूरदर्शन कार्यक्रम प्रेषित किया गया। मोहल्ला क्लास में गिनती का अभ्यास कराया गया। नैन्सी, पूजा एवं रिया के अभिभावक के मोबाइल में Prerna Lakshya app, read along app तथा diksha ऐप डाउनलोड कराते हुए उनके उपयोग की जानकारी भी दी गई। क्रियान्वयन के पश्चात शिक्षक का स्वयं आकलन, योजना का क्रियान्वयन सफल रहा। बुधवार को भाषा पढ़ाई गई। भाषा में हमने शब्द बनाना सिखाया। छात्र छात्राएं शब्द बना पाते हैं और उनको पढ़कर सुना पा रहे हैं। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से सामग्री एवं दूरदर्शन कार्यक्रम प्रेषित किया गया। मोहल्ला कक्षा में शब्द जोड़कर बनाने का अभ्यास कराया गया। गृह कार्य में उक्त के संबंध में कुछ प्रश्न दिए गए। योजना का क्रियान्वयन सफल रहा।
बृहस्पतिवार को गणित में स्थानीय मान और प्रत्यक्ष मान सिखाया गया। व्हाट्सएप व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से सामग्री एवं दूरदर्शन कार्यक्रम प्रेषित किया गया। मोहल्ला कक्षा में स्थानीय मान व प्रत्यक्ष मान का अभ्यास कराया गया। गृह कार्य में उक्त के संबंध में कुछ प्रश्न दिए गए। छात्र छात्राओं पर अभी अधिक ध्यान देने की आवश्यकता है। फ्राइडे को भाषा में विराम चिन्ह, छात्र विराम चिन्ह का प्रयोग सीख पा रहे हैं। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से सामग्री एवं दूरदर्शन कार्यक्रम प्रेषित किया गया। मोहल्ला कक्षा में विराम चिन्ह का प्रयोग करना सिखाया गया और इससे संबंधित वीडियो भी दिखाई गई। क्रियान्वयन में मोहल्ला कक्षा हेतु छात्रों को जागरूक करने की आवश्यकता है। शनिवार वाले दिन गणित में इकाई ढाई विस्तारित रूप व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से सामग्री एवं दूरदर्शन कार्यक्रम प्रेषित किया गया। मोहल्ला कक्षा में इकाई ढाई एवं विस्तारित रूप का अभ्यास कराया गया। प्रेरणा लक्ष्य एवं रीड अलोंग ऐप पर अभ्यास कराया गया। हमें प्रत्येक शनिवार को बच्चों का मोबाइल पर क्विज भी कराना है, तो क्रियान्वयन में बच्चों का स्पॉट असेसमेंट किया एवं अपने मोबाइल पर क्विज हल कराया। इसके बाद सप्ताह खत्म होने के बाद शिक्षक अपने हस्ताक्षर और दिनांक भी अंकित कर देगा। इसी प्रकार हम अपने दूसरे सप्ताह की shikshan yojana भी तैयार कर लेंगे। यह दिनांक बारह सात दो हज़ार इक्कीस से सत्रह सात दो हज़ार इक्कीस तक होगा। मंडे को भाषा में तीन अक्षरों वाले शब्द पढ़ाए गए। छात्र तीन अक्षर वाले शब्दों का प्रयोग कर पाते हैं। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से सामग्री एवं दूरदर्शन कार्यक्रम प्रेषित किया गया। उक्त के संबंध में प्रश्न पूछे गए एवं गृह कार्य दिया गया। गृह कार्य निरीक्षण भी किया गया। इससे संबंधित वीडियो भी दिखाई गई। क्रियान्वयन में कार्तिक और मनीष शब्दों को जोड़कर पढ़ने में कठिनाई महसूस कर रहे हैं। मंगलवार को गणित में तीन अंकीय संख्याओं का जोड़ सिखाया गया। छात्र तीन अंकीय संख्याओं का जोड़ कर पाते हैं एवं जोड़ के सवाल हल कर पाते हैं। व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से सामग्री एवं दूरदर्शन कार्यक्रम प्रेषित किया गया। मोहल्ला कक्षा में तीन अंकीय संख्याओं के जोड़ का अभ्यास कराया गया एवं गतिविधि कराई गई। प्रेरणा लक्ष्य ऐप पर अभ्यास कराया गया। क्रियान्वयन में पूजा एवं रिया की गणित की समझ बहुत कम है, अधिक ध्यान देने की आवश्यकता है।
बुधवार को भाषा में चार अक्षर वाले शब्द, छात्र चार अक्षर वाले शब्द पढ़ पाते हैं और उनका प्रयोग भी कर पाते हैं। व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से सामग्री एवं दूरदर्शन कार्यक्रम प्रेषित किया गया। मोहल्ला कक्षा में चार अंक वाली संख्याओं का अभ्यास कराया गया। अभिभावकों से संपर्क कर उनके छात्रों को दूरदर्शन पर कार्यक्रम देखने की महत्ता के बारे में बताया गया। क्रियान्वयन में कार्तिक और मनीष अब पहले से बेहतर पढ़ पा रहे हैं। गुरुवार को गणित में तीन अंकीय संख्याओं का जोड़, छात्र तीन अंकीय संख्याओं का जोड़ हल कर पा रहे हैं। व्हाट्सएप ग्रुप पर सामग्री एवं दूरदर्शन कार्यक्रम प्रेषित किया गया। मोहल्ला कक्षा में तीन अंकीय संख्याओं का जोड़ सिखाया गया। गौतम और अनिकेत के अभिभावक से मिलकर उनके फ़ोन में Prerna Lakshya app, read along app download कराई गई। पूजा और रिया अब पहले से बेहतर ढंग से सवाल हल कर रही हैं। शुक्रवार को भाषा में दो अक्षर वाले सरल वाक्य, छात्र दो अक्षर वाले सरल वाक्य पढ़ पा रहे हैं तथा उनका प्रयोग भी कर पाते हैं। व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से सामग्री एवं दूरदर्शन कार्यक्रम प्रेषित किया गया। मोहल्ला कक्षा में दो अक्षर वाले सरल वाक्यों का निर्माण कराया गया एवं इससे संबंधित गतिविधि भी कराई गई। उक्त के संबंध में गृह कार्य भी दिया गया। क्रियान्वयन, योजना का क्रियान्वयन सफल रहा। शनिवार को गणित में तीन अंकीय संख्याओं का जोड़, छात्र तीन अंकीय संख्याओं का जोड़ हल कर पा रहे हैं। व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से सामग्री एवं दूरदर्शन कार्यक्रम प्रेषित किया गया। पूर्व गृह कार्य का निरीक्षण भी किया गया। छात्रों का स्पॉट असेसमेंट किया गया एवं मोबाइल पर क्विज हल कराया गया। योजना का क्रियान्वयन सफल रहा। साथियों, इस प्रकार हम अपनी shikshan yojna तैयार कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में हमने कक्षा पाँच की शिक्षण योजनाओं पर चर्चा की है। कक्षा एक, दो, तीन, चार की शिक्षण योजनाएं की पीडीएफ भी हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है, वहां से आप इनको डाउनलोड कर सकते हैं। साथियों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या हमारी वीडियो पर कोई सुझाव आपको देना है तो वो आप हमारे कमेंट सेक्शन में कर सकते हैं। साथियों, वीडियो अच्छी लगे तो हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर आप हमारी वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद साथियों, मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में।